हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Analysis Classes में स्वागत है। तो गाइज आज के इस वीडियो में core paper 13 public finance economics honours semester 6 का एमसीक्यू पेपर लेकर आए हैं, जो आपके एग्जाम के व्यू से इंपॉर्टेंट है। जो आपका एग्जाम होने वाला इसी पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, इसे बाहर जाने की संभावना कम है। आपका जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताने वाले, तो आप मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है, क्या है। जो आपका पहला प्रश्न पूछा गया बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 1 से 4 तक, जो इसी पर एक प्रश्न पूछा जा सकता है। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, सार्वजनिक वित्त के दायरे में शामिल है, मतलब सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत आता है। सार्वजनिक वित्त मतलब इसे हम लोग राजस्व भी बोल सकते हैं और लोकवित्त भी बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये है सार्व। पहला प्रश्न जो आपके एग्जाम के विषय इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 1 से 10 प्रश्न तक। तो देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, सार्वजनिक वित्त के दायरे में है, मतलब सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन नंबर ए सार्वजनिक राजस्व, ऑप्शन नंबर बी सार्वजनिक ऋण, ऑप्शन नंबर सी सार्वजनिक व्यय, ऑप्शन नंबर डी ए सभी। सार्वजनिक वित्त मतलब लोकवित्त या सत्ताधारी के अंतर्गत जितने भी काम काज किए जाते हैं वो सभी सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत आते हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार के जितने भी अधिकारीगण हैं। तो ऑप्शन जो है सार्वजनिक राजस्व ये भी सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन नंबर बी है सार्वजनिक ऋण भी सार्वजनिक वित्त के ही अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन नंबर 3 है सार्वजनिक व्यय, ये भी सार्वजनिक वित्त के दायरे में ही आते हैं। ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, option number D right answer. Next प्रश्न क्वेश्चन नंबर 2, सार्वजनिक प्राधिकरणों में शामिल है, मतलब सार्वजनिक के अंतर्गत आते, तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार, ये सभी। तो सार्वजनिक के जो अंतर्गत आते हैं वो केंद्र सरकार भी आती है, राज्य सरकार भी, स्थानीय सरकार, ऑप्शन डी ये सभी। तो सार्वजनिक वित्त के अंतर्गत जो ये सभी होगा, आंसर नंबर डी। सार्वजनिक है क्या? तो सार्वजनिक जो सत्ताधारी तो लोक अधिकारियों के द्वारा किए जाने वाले जितने भी काम काज होते हैं उसे सार्वजनिक कहा जाता है, ठीक है। इसके अंतर्गत जो है लोक अधिकारियों के अंतर्गत केंद्र सरकार, राज्य सरकार तथा इसके अंतर्गत जितने भी जो सरकारी कामकाज किए जाते हैं जो सभी सार्वजनिक के अंतर्गत ही आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 3 जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा बिंदु है या कौन सी विशेषता है, ये प्रश्न पूछा गया जिसके आधार पर सार्वजनिक वित्त को निजी वित्त से अलग करती है, डिफरेंस को बताता है। मूल्य नीति, ऑप्शन नंबर बी है उधार, ऑप्शन नंबर सी है गोपनीयता, ऑप्शन नंबर डी है आय में लोच। तो सार्वजनिक वित्त और निजी वित्त में आपको अंतर को इसमें देखना है। तो गोपनीयता जो होता है वो सार्वजनिक वित्त में नहीं रखा जाता, जबकि निजी वित्त में गोपनीयता रखा जाता है। तो आपका right answer option number C होगा, गोपनीयता। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर, अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत का सुझाव किसने दिया था? तो अधिकतम समाज का सामाजिक लाभ के सिद्धांत का जो सुझाव दिया था वे थे डॉल्टन। आपका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी। इंपॉर्टेंट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन एक, इंग्लिश में भी क्वेश्चन दिया हुआ है तो आप भी देख सकते हैं जो भी इंग्लिश के छात्र हैं, नीचे आंसर शीट भी दिया हुआ है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखने वाले हैं, इंग्लिश में दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव जो इंपॉर्टेंट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक कर की विशेषता है? कर की विशेषता आपको बताना है। पहला ऑप्शन है अनिवार्य, ऑप्शन बी है वैकल्पिक, ऑप्शन नंबर सी है मजबूर, ऑप्शन नंबर डी है राष्ट्रीयता। तो आपको राइट आंसर होगा अनिवार्य, जो कि एक कर की एक प्रमुख विशेषता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सिक्स, कर का मुख्य उद्देश्य कौन सा है? खपत में वृद्धि करना, उत्पादन में वृद्धि करना, ऑप्शन नंबर सी है सार्वजनिक राजस्व को बढ़ाना। तो एक कर का एक जो टैक्स का मुख्य उद्देश्य जो होता है सार्वजनिक राजस्व को बढ़ाना होता है, सरकार अपनी राजस्व आय को बढ़ाना चाहती है। Right answer option number C होगा। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सेवन इंपॉर्टेंट है, कराधान के निम्नलिखित सिद्धांतों में से एक को एडम स्मिथ द्वारा दिया गया था। कराधान के जो सिद्धांत हो एडम स्मिथ का सिद्धांत हो कौन सा है, इसमें से आपको दिया ऑप्शन एक रूपता का सिद्धांत, option number A, option number B है उत्पादकता का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी है विविधता का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर डी है हिस्सेदारी का सिद्धांत। तो option number D right answer, हिस्सेदारी का सिद्धांत जो है एडम स्मिथ के द्वारा ही दिया गया था। Right answer option number D. Question number seven का नेक्स्ट प्रश्न question number eight very very important प्रश्न है। भारतीय कर प्रणाली है अनुपातिक, प्रगतिशील, प्रतिगामी, ऑप्शन नंबर डी अवकर्मण। तो प्रतिगामी कर जो होता है भारतीय कर की एक प्रणाली, right answer option number C. Next प्रश्न क्वेश्चन नंबर नाइन इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्रत्यक्ष करों का भार किसके द्वारा वहन किया जाता है? प्रत्यक्ष कर जो होता है वह प्रत्यक्ष कर जिसको कहते हैं डायरेक्ट टैक्स, और दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स जो होता है दूसरे के द्वारा स्थानांतरित किया जाता है, स्थानांतरित बोल सकते हैं। और प्रत्यक्ष कर जो होता है वो जिस पर लगाया जाता है उसी को वहन करना पड़ता है। तो आपका ऑप्शन देख सकते हैं अमीर व्यक्ति के द्वारा, गरीब व्यक्ति के द्वारा, जिस पर लगाया जाता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी है, जिस पर यह लगाया जाता है यही वही वहन, उसी को वहन करना पड़ता है डायरेक्ट टैक्स में। अगर इनडायरेक्ट टैक्स में आपसे पूछा जाए तो एक दूस, एक दूसरे के द्वारा स्थानांतरित हम लोग कर को टैक्स चुकाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर टेन है, अप्रत्यक्ष कर का एक तत्व है जो ये विशेषता बता रहा है।
क्वेश्चन नंबर टेन, अप्रत्यक्ष कर का जो विशेषता है न्यायसंगत, निश्चितता, ऑप्शन नंबर सी किफायती, ऑप्शन नंबर डी है ईमानदारी का प्रोत्साहन। तो आपका right answer question number ten का हो जाएगा न्याय संगत, जो कि एक अप्रत्यक्ष कर का विशेषता है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर इलेवन इंपॉर्टेंट प्रश्न, प्रत्यक्ष करों में निम्नलिखित तत्व होते हैं। प्रत्यक्ष कर में कौन से पाए जाते हैं? चोरी, ऑप्शन नंबर बी सुविधाजनक, ऑप्शन नंबर सी प्रगतिशील, ऑप्शन नंबर डी अर्थव्यवस्था। डायरेक्ट टैक्स में जो होता है प्रगतिशील टैक्स होता है। Right answer option number C. Next प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न, अनुपातिक कर प्रणाली में कर की दरें बनी रहती है। कर की दर की स्थिति क्या रहती है? अनुपातिक कर प्रणाली में स्थिर रहती है, बढ़ रही होती है, घट रही होती है, ऑप्शन नंबर डी शून्य। तो आपका जो राइट आंसर होगा ट्वेल्व का option number A right answer है। आधुनिक कर प्रणाली में कर की दर जो होता है स्थिर बनी रहती है। इंपॉर्टेंट प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत के लिए व्यय कर की सिफारिश की गई थी। व्यय कर की सिफारिश किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन नंबर ए है Kaldor, option number B Colin Clark, option number C Adam Smith, option number D Adolf Wagner. तो कल्डोर के द्वारा जो है भारत के लिए व्यय कर की सिफारिश की गई थी। इसे right answer option number A. Next प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टीन इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कॉर्पोरेट आयकर वह कर है जिस पर लगाया जाता है निगम के द्वारा, कर को पहचाना है नगर पालिकाओं के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सहकारी समितियों के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी कंपनियां द्वारा। तो कॉर्पोरेट आयकर वह कर है जिस पर लगाया जाता है वह है कर कंपनियों के द्वारा लगाया जाने वाला कर, इसलिए आपका right answer option number D. Next प्रश्न इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में राजस्व का प्रमुख स्रोत है? राजस्व का प्रमुख स्रोत को पहचानना है। ऑप्शन दिया प्रत्यक्ष कर, पूंजीगत लेवी, सहायता अनुदान, ऑप्शन डी अप्रत्यक्ष कर। तो आपको जो राइट आंसर है अप्रत्यक्ष कर जो होता है वो भारत में राजस्व का एक प्रमुख स्रोत माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन इंपॉर्टेंट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वस्तु कर नहीं है? उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, सहकारी शुल्क, चुंगी। तो आपको जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सहकारी कर जो होता है वो वस्तु कर नहीं, इसलिए right answer option number C right answer. Question number sixteen important प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, एक शहर में प्रवेश करते समय माल पर लगाए जाने वाले शुल्क को क्या कहा जाता है? आयकर, option number A, option number B है चुंगी, ऑप्शन नंबर सी है कृषि कर, ऑप्शन नंबर डी है व्यवसायिक कर। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बी नंबर, चुंगी कहा जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न, विशेष मूल्यांकन का अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए विशेष लाभों पर एक कर, ऑप्शन नंबर बी सभी लोगों पर समान कर, ऑप्शन नंबर सी एक आवधिक कर, ऑप्शन नंबर डी उपहार कर। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, विशेष लाभों पर एक कर। नेक्स्ट प्रश्न इंपॉर्टेंट है, गैर बहिष्करण सिद्धांत संबंधित है निजी सामान से, जिसे कहते हैं निजी वस्तुएं। ऑप्शन नंबर बी है सार्वजनिक वस्तुएं, ऑप्शन नंबर सी मेरिट वस्तुएं, ऑप्शन नंबर डी है मिश्रित वस्तुएं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बी नंबर, सार्वजनिक वस्तुएं। गैर बहिष्करण सिद्धांत संबंधित है, सार्वजनिक वस्तुएं से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बीस इंपॉर्टेंट है, शिक्षा इसका एक उदाहरण है। ऑप्शन नंबर ए है सार्वजनिक वस्तुएं, ऑप्शन नंबर बी है मेरिट वस्तुएं, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक वस्तुएं, ऑप्शन नंबर डी है क्लब गुड्स। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का बी नंबर, मेरिट वस्तुएं कहलाती है। नेक्स्ट प्रश्न इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी वन, सार्वजनिक वस्तुएं हैं पहचानना। ऑप्शन नंबर ए है बहिष्कृत, ऑप्शन नंबर बी है गैर बहिष्कृत, ऑप्शन नंबर सी है विपणन योग्य, ऑप्शन नंबर डी है ए सभी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का गैर बहिष्कृत। सार्वजनिक वस्तु जो होती है गैर बहिष्कृत होते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा गैर बहिष्कृत सिद्धांत संबंधित है सार्वजनिक वस्तुएं थे। Answer number B, option number B right answer. Next प्रश्न क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, लोकवित्त के जनक कौन? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ट्वेंटी टू का डाल्टन आपका राइट आंसर होगा। डाल्टन का द्वारा दिया गया लोकवित्त का सिद्धांत जनक कहा जाता है। कर की घटना का अर्थ है ऑप्शन ए प्रत्यक्ष धन बोझ, ऑप्शन नंबर बी अप्रत्यक्ष धन बोझ, ऑप्शन नंबर सी वास्तविक कर बोझ, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का बी नंबर, अप्रत्यक्ष धन बोझ। नेक्स्ट प्रश्न ट्वेंटी फाइव इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कराधान का एक्टिविटी सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर एडम स्मिथ के द्वारा जो है एक्टिविटी सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न, लाफर के अनुसार जब कर की दर हंड्रेड परसेंट है तब कर राजस्व क्या होगा? तो कर राजस्व जो इसका शून्य होगा। Option number C right answer है। ट्वेंटी सेवन प्रश्न इंपॉर्टेंट है, प्रतिगामी कर के मामले में कर की दर, प्रतिगामी कर मामले में जैसे आय बढ़ती तो कर की दर क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, स्थिर रहेगा, ये आपको बताना है। तो प्रतिगामी कर के मामले में जब आय बढ़ेगी तो कर की जो दर होगी वह घटेगी। Option number C right answer है, इन्वर्सली होता है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, एडवावोलर्स एडवा एडवोलोरम शुल्क इस पर लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, एक बजट जहां राजस्व से अधिक व्यय होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे घाटा बजट कहा जाता है। आपका right answer option number B होगा। थर्टी सेवन इंपॉर्टेंट प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, संतुलित बाजार सिद्धांत की वकालत किसके द्वारा की गई थी? तो संतुलित बाजार सिद्धांत की जो वकालत की गई तो ऑप्शन नंबर ए केन्सियन, ऑप्शन नंबर बी व्यापारी, ऑप्शन नंबर सी शास्त्रीय, ऑप्शन नंबर डी है नवशास्त्रीय। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी एट का शास्त्रीय के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन एक कर आधार नहीं है? आय, धन, उपयोगिता, खपत। तो उपयोगिता जो है कर का आधार नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से कौन एक सार्वजनिक उपयोगिता नहीं है? बिजली, पानी आपूर्ति, ऑप्शन नंबर डी गैस सेवा, ऑप्शन नंबर डी है पर्यटन। तो आपका फोर्टी वन का राइट आंसर जो, जो पर्यटन जो है सार्वजनिक उपयोगिता नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू इंपॉर्टेंट है, भारत में राजस्व व्यय का सबसे बड़ा घटक है तो ब्याज भुगतान। राइट आंसर बी नंबर ब्याज भुगतान। नेक्स्ट प्रश्न, शास्त्रीय अर्थशास्त्रियों ने दावा किया था कि, कि सार्वजनिक व्यय है अनुत्पादक, उत्पादक, स्थिर, ये सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर अनुत्पादक है। वेगनर का नियम संबंधित है। इंपॉर्टेंट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, सार्वजनिक राजस्व से, सार्वजनिक व्यय से, ऑप्शन नंबर सी सार्वजनिक ऋण से, ऑप्शन नंबर डी है बजट से। तो फोर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा सार्वजनिक व्यय से संबंधित है वेगनर का सिद्धांत। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर्टी फाइव, भारत में राजस्व व्यय का सबसे बड़ा घटक है पेंशन, ब्याज, ब्याज भुगतान, ऑप्शन नंबर सी शिक्षा, स्वास्थ्य। तो आपका आंसर होगा राइट आंसर बी नंबर ब्याज भुगतान जो है राजस्व व्यय का सबसे बड़ा घटक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव इंपॉर्टेंट है। एडोल्फ वेगनर एक अर्थशास्त्री थे, फ्रेंच से, जर्मन से, भारतीय थे, अमेरिकी थे। तो एडोल्फ, एडोल्फ वेगनर जो थे वो जर्मन शास्त्र थे, जर्मन अर्थशास्त्री थे। Right answer option number B. राज्य की गतिविधियों को बढ़ाने के कानून के प्रतिपादक कौन थे? Question number forty seven, Dalton, Pigou, Smith, Wegener. तो वेगनर थे जिन्होंने राज्य की गतिविधियों को बढ़ाने के कानून के प्रतिपादक माने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर, भारत में वित्तीय वर्ष शुरू होता है एक जनवरी से, इकतीस मार्च से, एक अप्रैल से, एक जुलाई से।
49 का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सी नंबर 1 अप्रैल से जो भारत में वित्तीय वर्ष शुरू होता है। सरकार द्वारा भुगतान किए जाने वाली पेंशन, पेंशन और जो वेतन क्या कहलाते हैं? पूंजीगत व्यय, विकास व्यय, राजस्व व्यय, योजना व्यय। तो ये राजस्व व्यय कहलाता है। क्वेश्चन नंबर इंपॉर्टेंट है, question number zero based budgeting का सबसे पहला कि कौन से देश ने अपनाया था? Zero based budget. Question number forty three, fifty three right answer आपका हो जाएगा डी नंबर, यूएसए ने जीरो बेस्ड पर आधारित बजट को अपनाया था। पहली बार शून्य आधारित बजट का प्रस्ताव किसने दिया? पहली बार जो शून्य आधारित बजट का प्रस्ताव, क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर होगा option number D, Peter Fair ने। वित्त आयोग द्वारा अनुशंसित अनुदान के रूप में जाना जाता है यो, योजना अनुदान, सशस्त्र अनुदान, वैधानिक अनुदान, सशस्त्र अनुदान। तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, वैधानिक अनुदान। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में वित्त आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? भारत में वित्त आयोग की जो नियुक्ति की जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। राइट आंसर आपका ये नंबर होगा। नेक्स्ट प्रश्न इंपॉर्टेंट है, अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? अधिकतम लाभ का सिद्धांत जो है डाल्टन के द्वारा दिया गया था। Right answer option number B होगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक संविधान सांविधिक निकाय है? वित्त आयोग, योजना आयोग, राज्य योजना बोर्ड, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर होगा ये नंबर, वित्त आयोग। नेक्स्ट प्रश्न, general theory of employment interest and money के लेखक किसे माना जाता है? तो option number C right answer है, कीन्स को general theory of employment interest and money के लेखक माने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, कार्यात्मक वित्त अवधारणा किसके द्वारा पेश की गई थी? ऑप्शन है Marx and Engels, option number B है कीन्स और लर्नर्स, ऑप्शन नंबर सी है डाल्टन और पिगो, ऑप्शन नंबर डी है जे एस चक्की। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, कीन्स और लर्नर जो थे इसे कार्यात्मक वित्त अवधारणा के इन्होंने पेश की थी।
पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? पहले जो वित्त आयोग के थे वो अध्यक्ष थे केसी नियोगी। सार्वजनिक ऋण के मोचन का अर्थ क्या है? ऋण की चुकौती, एफडीआई की चुकौती, ऑप्शन नंबर सी अतिरिक्त उधार, ऑप्शन नंबर डी घाटा वित्त पोषण। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऋण की चुकौती। नेक्स्ट प्रश्न, आय और व्यय दोनों के वार्षिक खाते को क्या कहा जाता है? योजना, बजट, घोषणा पत्र या खाते। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 66 का बी नंबर बजट। आय और व्यय दोनों के वार्षिक खाते को बजट कहा जाता है। कराधान में समान रूप से व्यवहार किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 67 का राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न, महामंदी के दौरान कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्नीस से तेईस, उन्नीस सौ उनतीस से तैंतीस, उन्नीस सौ उनचास उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ पाँच। तो महामंदी के जो दौरान थी वो उन्नीस सौ उनतीस से तैंतीस के बीच घटी थी। नेक्स्ट प्रश्न, घाटे के वित्त पोषण के कारण हो सकता है गरीबी, बेरोजगारी, मुद्रास्फीति, अपस्फीति। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 73 का सी नंबर, मुद्रास्फीति। घाटे के वित्त पोषण के कारण है मुद्रास्फीति। नेक्स्ट प्रश्न, लघु अवधि के ऋणों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है 75 का। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में सेवा कर लागू किया गया था। भारत में सेवा कर कब लागू किया गया था? 79 प्रश्न डी नंबर, उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे में। अधिकतम सामाजिक लाभ। नेक्स्ट प्रश्न, प्रत्येक वित्त आयोग की नियुक्ति कितने वर्षों में की जाती है? तो प्रत्येक वित्त आयोग की जो नियुक्ति की जाती है वो 5 वर्षों में की जाती है। नेक्स्ट प्रश्न, कर कानून का प्रत्यक्ष उल्लंघन कहलाता है। कर चोरी, कर से बचाव, कर छूट, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 91 का का नंबर, कर चोरी काला, टैक्स चोरी। राजकोषीय नीति है आरबीआई, नाबार्ड, सरकार, उपयुक्त सभी। तो राजकोषीय नीति जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा 93 का ग नंबर, सरकार है। नेक्स्ट प्रश्न, सीमांत कर दर में कटौती के लिए लोचदार राजस्व प्रतिक्रिया को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 96 का आपका राइट आंसर हो जाएगा लाफर वक्र। 96 का सी नंबर।
नेक्स्ट प्रश्न, केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय समायोजन की कौन सी विधि? टैक्स शेयरिंग, सहायता अनुदान, सार्वजनिक ऋण, घ नंबर है संघीय वित्त। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 99 का A number, tax sharing. Important प्रश्न है। मेरिट गुड्स का क्या अर्थ होता है? तो मेरिट गुड्स का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन ए सार्वजनिक गुड्स, ऑप्शन नंबर बी है मुफ्त गुड्स, ऑप्शन नंबर सी है दुर्लभ गुड्स, ऑप्शन नंबर डी है सफेद गुड्स। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हंड्रेड क्वेश्चन नंबर का बी नंबर, मुफ्त वस्तुएं। आधुनिक राज्य है, आधुनिक राज्य जो है कल्याणकारी राज्य है, ऑप्शन नंबर ए राइट है। नेक्स्ट प्रश्न, the theory of public finance के पुस्तक के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 103 का राइट आंसर हो जाएगा R A Musgrave, the theory of public finance पुस्तक के लेखक। नेक्स्ट प्रश्न, 111 इंपॉर्टेंट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन कराधान का सबसे अस्वीकार्य सिद्धांत है? 111 क्वेश्चन नंबर, ऑप्शन लाभ का सिद्धांत, सेवा सिद्धांत की लागत, सिद्धांत भुगतान करने की क्षमता। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 111 का सिद्धांत भुगतान करने की क्षमता। कौन सा कर दूसरों को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है? तो और ऑप्शन नंबर ए उत्पाद शुल्क, ऑप्शन नंबर बी है बिक्री कर, ऑप्शन नंबर सी मनोरंजन कर, ऑप्शन नंबर डी है संपत्ति कर। तो आपका राइट आंसर चला जाएगा क्वेश्चन नंबर 116 का संपत्ति कर, जो है डी नंबर, जो दूसरों को हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न, राजकोषीय नीति का सिद्धांत व्युत्पन्न है ध्वनि वित्त का सिद्धांत, एनआई विश्लेषण, कल्याण अर्थशास्त्र, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 119 का ए नंबर, ध्वनि वित्त का सिद्धांत जो राजकोषीय नीति का वित्त सिद्धांत का व्युत्पन्न है।